हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं motion in one dimension chapter से एक टॉपिक, और वह टॉपिक है रिलेटिव स्पीड। इसे हम लोग रिलेटिव वेलोसिटी भी कह सकते हैं, क्योंकि जब कोई बॉडी straight line पर मूव करता है या वन डायमेंशन पर मूव करता है तो उसका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल होता है और उनका कॉरस्पॉन्डिंग स्पीड एंड वेलोसिटी भी इक्वल होता है। तो आप रिलेटिव वेलोसिटी भी कह सकते हैं। फिलहाल हम लोग एक एनिमेटेड डायग्राम देख रहे हैं और सबसे पहले जो कि हमारा लास्ट होना चाहिए, इसी को पहले समझ लेते हैं कि हमें क्या करना है। तो हमें आज के टॉपिक में फाइंड करना है कि जब कोई दो बॉडी किसी वेलोसिटी से जा रही है, एक है we one velocity से और एक दूसरा है we to velocity से, और यहाँ हो सकता है कि दोनों सेम डायरेक्शन में हो और या हो सकता है कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हो। आप देख पा रहे हैं कि जब ये सेम डायरेक्शन में जाते हैं तो इनका रिलेटिव स्पीड का जो फॉर्मूला है V one minus V two होता है, और इसे हम लोग रीड करते हैं velocity of object one with respect to velocity of object two. इस वन को इसके कंपेयर में देखा जा रहा है। जैसा कि देखिए आपको सिंपली समझ में आएगा कि आप जैसे रोड पर ट्रेवल कर रहे हैं किसी कार से, आपके बगल से कोई एक और कार आपके बगल से गुजर रही है, तो आपको क्या लगता है आप उस कार के कंपेयर में कितना आगे पोजीशन को चेंज कर पा रहे हैं, तो ये आपका रिलेटिव स्पीड हुआ। या आप सिंपली कहिए कि उस आपके बगल वाले कार के कंपेयर में आपका वेलोसिटी कैसा आपको फील हो रहा है, that is relative speed with respect to your near car. और अगर अपोजिट डायरेक्शन के से कोई कार पास होती है तो आप उस कार के स्पीड को कैसा महसूस कर पाते हैं, so that is also relative velocity of V one respect to V two, और यहाँ पर हम इसे जोड़ देते हैं। <clears throat> सॉरी, आइए हम लोग अब स्टार्टिंग पर आते हैं इसके थ्योरेटिकल पार्ट पर, और वहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये जो फॉर्मूला, हाँ यहाँ पर एक चीज़ और आपको मैं समझाता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं V one minus V two और यहाँ पर V one plus V two. छोटे क्लासेस में समझा दिया जाता है कि जब भी दो ट्रेनें अपोजिट डायरेक्शन में जाती हैं तो उनके स्पीड को जोड़ दिया जाता है, उनका जो रिलेटिव स्पीड होता है उनके स्पीड को जोड़ दिया जाता है, और जब अपोजिट डायरेक्शन सॉरी जब सेम डायरेक्शन में जाती हैं तो उनको सब्सट्रैक्ट कर दिया जाता है, और अपोजिट डायरेक्शन में जब जाती हैं तब उन्हें जोड़ दिया जाता है। लेकिन आपको समझना है कि ये जो फॉर्मूला है स्टार्टिंग वाला, यही हम लोग इसी ढंग से प्रूव करेंगे और यही आपको मिलेगा। तो यहाँ से यहाँ पर आने का क्या चक्कर है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो we one है और ये we to है, दोनों प्लस है, बीच में जो डेरिवेशन से हमें मिलता है that is minus, वो वहाँ से है। अदरवाइज आप इसे माइनस we to को नहीं कहेंगे, क्योंकि देख पा रहे हैं वी वी वन का जो डायरेक्शन है वही डायरेक्शन we to का है, दोनों वेक्टर है, दोनों प्लस ही होगा। ये आपको आपके एक फॉर्मूले का नेगेटिव साइन आया हुआ है। लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्लस, ये प्लस क्यों हो गया, क्योंकि देखिए ये वाला प्लस है तो ये अपोजिट वाला को माइनस होना ही चाहिए। इस we to को आप माइनस रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये फॉर्मूला आपको मिलेगा। तो ये कॉन्सेप्ट वाली बात है कि नीचे क्लासेस में क्यों कहा जाता था कि जब अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेनें चलती हैं तो उसके रिलेटिव स्पीड को जोड़ दिया जाता है, और सेम डायरेक्शन में चलती है तो उनके रिलेटिव स्पीड को जानने के लिए आपको उनके स्पीड को घटा दिया जाता है। ठीक है, अब हम लोग आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और रिलेटिव वेलोसिटी को प्रूव करने से पहले मैं एक छोटा सा और कॉन्सेप्ट को क्लियर करना चाहूँगा जिसका यूज़ रिलेटिव वेलोसिटी के टॉपिक में हुआ है, और वह है kinematic formula for uniform motion, जो कि समझना काफ़ी आसान है। आप सिंपली सीधे डायग्राम पर आइए, ज़्यादा समय आपको नहीं लगेगा। देखिए यह एक straight line है जो कि एक्स एक्सिस के हेल्प से सिम्बलाइज किया गया है। यहाँ पर क्या है कि एक ऑब्जेक्ट we uniform velocity से, we velocity से जा रहा है और ये जो Motion है वह यूनिफॉर्म है। ये ओ आप देख पा रहे हैं जीरो, ये एक ओरिजिन है। यहाँ से जीरो समय पर ये पहुँचता है एक डिस्टेंस, एक पोजीशन पर पहुँचता है जो कि एक्स नोड है। उसके बाद टी समय पर वह एक्स पोजीशन पर पहुँचता है और टी डैश पर वह एक्स डैश पहुँचता है। तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि जीरो जीरो सेकेंड पर वह टू मीटर पहुँचा हुआ है और ऐसे आप टू कहिए, टू मीटर पर कुछ और डिस्टेंस है, आप इसको कहिए फोर मीटर पहुँच गया है और थ्री सेकेंड पर वह सिक्स सेवन कुछ आप कर सकते हैं। कहने का मतलब टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है, इनका जो डिस्टेंस बढ़ रहा है वो कहाँ से, तो यहाँ ओरिजिन से। ये ओरिजिन से आपका जैसे ये अगर टू है तो ये ओरिजिन से ये थ्री होगा, ओरिजिन से ये फोर होगा और ये ओरिजिन से ये जीरो है, ओरिजिन से ये वन है, ओरिजिन से ये टू है। तो इस तरह से आप देखेंगे, क्योंकि इसका आ, इस तरह से आपको समझना जरूरी है। आगे हम लोग बात करेंगे सिंपल सा एक फार्मूला जो आप सभी लोग नीचे क्लासेस में ही पढ़ लेते हैं, that is velocity is equal to displacement by time. अब हम इस वाले डायग्राम से फाइंड करेंगे कि डिस्प्लेसमेंट क्या है इस ऑब्जेक्ट का। तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, shortest distance between initial to final. अभी हमें फर्स्ट ऑफ ऑल बात करना है, आप देख पा रहे हैं velocity of the object in time interval zero to T. आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जीरो टू टी यहाँ पर है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट होगा एक्स माइनस एक्स नॉट. कैसे, तो थोड़ा सा आप समझिए, यहाँ पर आपको क्लियर होना है कि ये जो एक्स है मैंने अभी समझाया, ये जो एक्स है आपको यहाँ से लेकर ओरिजिन तक का है और ये जो एक्स नॉट आप देख पा रहे हैं ये आपका एक्स नॉट यहाँ से लेकर के ये जीरो तक है, ठीक है। तो हमें अगर फाइंड करना है डिस्प्लेसमेंट इस जीरो से टी के इंटरवल पर, तो हमें क्या करना होगा, इस, इस डिस्टेंस को जो कि ओरिजिन से है उसे हम लोग इस ओ से एक्स नॉट वाले डिस्टेंस को घटा देंगे। straight line में है, आप डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो हम लोगों ने समझ लिया कि हमारा जो डिस्प्लेसमेंट होगा वह एक्स माइनस एक्स नॉट होगा। हमने यहाँ बैठा दिया एक्स माइनस एक्स नॉट और जो टाइम इंटरवल है टी माइनस जीरो, ये आपको समझ में आ रहा है। और आपको कुछ नहीं करना है, इसे आप क्रॉस कर के मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको एक फॉर्मूला मिलेगा that is x equal to, आप यहाँ सबसे पहले इसको देखिए we into T हो जाएगा और एक्स माइनस एक्स नॉट, इस माइनस वाले को आप इक्वल के उधर ले जाएंगे तो ये फॉर्मूला आपको इस ढंग से मिलेगा, that is x equal to x naught plus V T. और यही फॉर्मूला है आपका Kinematic formula of uniform motion. इसको एक और तरीके से समझाने का प्रयास किया गया है क्योंकि ये आगे भी बढ़ा हुआ है। अगर आपको बोला जाए कि आप यहाँ से यहाँ का वेलोसिटी फाइंड करिए तो आप क्या करेंगे, आपको वही ढंग लगाना होगा, x dash minus x divided by t dash minus t. और इसी को देखिए यहाँ आगे किया गया है, x dash minus x divided by t dash minus t and velocity तो वही रहेगा, यूनिफॉर्म चल रहा है, चेंज नहीं करेगा। और इसे आप इस तरह से क्रॉस करेंगे तो इस तरह से फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। चलिए यहाँ पर मैंने बोला आपको ज़्यादा समय नहीं लूँगा, लेकिन आप इस वाले को ज़रूर याद रखिए, इन दोनों में से किसी एक को जो आपको हेल्प करेगा इसके बाद वाले स्लाइड में। चलिए तो हमारा अब का जो अभी का जो आप देख पा रहे हैं ये स्लाइड, ये आपका फाइनल है रिलेटिव वेलोसिटी का। सबसे पहले इसके स्टेटमेंट पर आते हैं। Relative velocity of an object two with respect to object one, क्या हम लोग जानना चाह रहे हैं? दो कारें जाती है, जैसे आपको बताया आप अपने वाली कार को टू कहिए, दूसरी बगल वाले को वन कहिए। तो आप अपने वाले को अपने वाले कार की वेलोसिटी को जानना चाहते हैं बगल वाले कार के कंपेयर में। तो यही बात को यहाँ कहा जा रहा है, the relative velocity of an object two with respect to object one. अब ये क्या होगा, when both are in motion, right, motion में होना ही है, is the time rate of change of position of the object two with respect to that of one. ये सबसे पहले समझिए, ये time rate of change of position क्या होता है। चेंज ऑफ पोजीशन मतलब डिस्प्लेसमेंट, जैसा अभी हमने बताया पोजीशन एक्स नॉट से एक्स पहुंचा, एक डिस्प्लेसमेंट हुआ, और रेट का मतलब डिवाइडेड बाय टाइम, और ये क्या होता है, displacement by time that is velocity. तो कहता है that is change of sorry rate of change of position of velocity, sorry rate of change of position of object two with respect to that of object one. Two का पोजीशन या टू का वेलोसिटी वन के रेस्पेक्ट में जो होता है that is the relative velocity. आइए हम लोग इसके एक्सप्रेशन को जब डिस्कस करेंगे तो आपको क्लियर में समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली हम क्या फाइंड करना चाह रहे हैं। ये स्टेटमेंट थोड़ा सा अभी आपको कन्फ्यूजन करा सकता है और हम लोग फिर से इस पर एक बार बैक होंगे। तो एक्सप्रेशन फॉर रिलेटिव वेलोसिटी, जैसा कि आप डायग्राम पर देख पा रहे हैं, consider the object one and two moving along the same direction, दोनों का डायरेक्शन सेम है, राइट साइड ये चले जा रहे हैं, and moving with constant velocities v one and v two. इन सब का जो वेलोसिटीज है वह कांस्टेंट तो है, लेकिन अभी हमने नेमिंग के तौर पर इन्हें एक को हमने we one कहा है और एक को we to कहा है, और ये जो वेलोसिटी है रिलेटिव टू अर्थ, हमारा जो रेफरेंस है किसके रेफरेंस में ये वेलोसिटी है we one we to, तो अर्थ के रेस्पेक्ट में है। और आगे बढ़ते हैं, और जैसा कि अभी हम लोगों ने आपको समझाया, मैंने आप लोगों को कि आ, क्या काइनेमेटिक फार्मूला होता है। Suppose the position coordinate of two objects are x one zero and x two zero. Zero समय पर एक्स वन पर था पहला और एक्स टू पर दूसरा वाला, at t equal to zero and at t equal to t their position coordinates will be. जैसा काइनेमेटिक फार्मूला हमने देखा उस ढंग से ये चेंज करेगा, चेंज करेगा और ये बन जाएगा x one t जैसा कि आपने देखा था x equal to x zero v t, उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। This is x one t is equal to x one zero और ये वेलोसिटी फर्स्ट वाले ऑब्जेक्ट का we one velocity है और टाइम इंटरवल टी है, जैसा कि हम लोगों ने बताया this time is T. और सेकंड वाले का हम लोग उसी तरह से टाइम इंटरवल वही है, उसे हम लोग लिखेंगे x two t is equal to x two zero plus v two t. ये आपको अगर दिक्कत है तो उस वाले पार्ट में सीधे पहुंचिए। आप देखिए यहाँ पर कैसे ये लिखा गया है। इस वाले को हम ऐसा लिख सकते हैं x minus x naught v t या फिर सीधे x equal to x naught v t लिखा गया है, ठीक है ना। यही चीज़ है और कुछ इसमें फ़र्क नहीं है। इसके टाइम को इसके साथ में दिखा दिया गया है साथ साथ, अदरवाइज कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है कि ये पोजीशन कब कब का है, ये टाइम को साथ साथ इंडिकेट किया गया है। चलिए अब आगे हम लोगों को क्या करना होगा, तो आ, कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन करेंगे। Subtracting one from two we find that, one से टू को सब्सट्रैक्ट करिए तो आपको मिलेगा एक एक्सप्रेशन, एक्स वन से एक्स टू को सब्सट्रैक्ट करिए, नो नो यहाँ पर कहा गया है subtracting one from two, two से वन को घटाइए तो आप टू को ऊपर रखिए, आपको मिलेगा x two minus x one ये दोनों का, और ये हो जाएगा राइट हैंड साइड में जाने के बाद x two minus x one zero time पर, और ये v two minus v one, और टाइम तो कॉमन है तो टाइम कॉमन चला जाएगा। आगे देखिए क्या हो रहा है, स्टेट आपके इस स्टेप को भी समझना जरूरी है। आप जो भी एक्स टू एक्स टू है, इधर आप एक्स टू देख पा रहे हैं और एक एक्स टू यहाँ देख पा रहे हैं, दोनों को एक तरफ लाइए और जो एक्स वन है उन्हें आप एक तरफ रखिए। अभी आप इक्वल के लेफ्ट में ही रखिए दोनों को, इस वाले को भी और इस एक्स वन जीरो वाले को भी, और अब ब्रैकेट में बंद कर देंगे, ये माइनस है तो, और इस वाले को, इस वाले को जब आप लेफ्ट हैंड ले जाएंगे तो ये प्लस हो जाएगा, और जब आप माइनस साइन बाहर निकालेंगे तो आपको दिखाई पड़ रहा है कि ये माइनस हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होगा। और ये प्लस कैसे हुआ, ये माइनस वाले को जब आप लेफ्ट ले जाएंगे तो प्लस हो जाता है, तो उस ढंग से आपको सही दिखाई पड़ रहा है, ये माइनस माइनस प्लस ही है, और ये माइनस तो आपको जैसा यहाँ आप देख पा रहे हैं वो भी है, और राइट हैंड साइड में कोई चेंज नहीं हुआ। अब क्या है यहाँ पर आपको थोड़ा समझना है। ये जो आप देख पा रहे हैं एक्स टू टी समय पर, एक्स टू जीरो समय पर, ये क्या है, सेकेंड वाले बॉडी का डिस्प्लेसमेंट है, और ये क्या देख पा रहे हैं x one t minus x one zero, ये फर्स्ट वाले बॉडी का डिस्प्लेसमेंट है। तो हम लोगों ने इसी चीज़ को यहाँ देखा है, देख पा रहे हैं, displacement of object two in time t minus, minus sign लगा हुआ है, displacement of object one in time t, zero से टी बढ़ा है, समय टी है, और राइट साइड वाला एज यूजुअल हम लिख करके आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए, ये जो आप देख पा रहे हैं displacement of object two in time t minus displacement of object one in time, इसे हम लोग कहते हैं relative displacement of two with respect to one. इसे हम लोग पढ़ते हैं रिलेटिव, ये वाले पूरे पार्ट को हम लोग एक साथ अगर रीड करेंगे तो ये से हम लोग पढ़ पाएंगे relative displacement of object two with respect to object one, और राइट साइड वाला आपका वैसे के वैसे रहेगा। और जैसे ही आप टाइम से डिवाइड करेंगे, इस टाइम को नीचे ले आएंगे तो ये, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर नीचे V two minus V one separate हो गया और ये जो टाइम टी था वो नीचे आ गया है। और आपको मालूम है डिस्प्लेसमेंट से जब टाइम को आप डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा वेलोसिटी, और इसे हम लोग पढ़ेंगे relative velocity of object two with respect to object one, और इसे हम लोग सिंबलाइज करते हैं V two one and that is equal to V two minus V one. जैसा कि हमने स्टार्टिंग में ही आपको दिखलाया था, V two minus V one क्या होता है, velocity of object two with respect to one. और इसका जस्ट रिवर्स अगर हम बात करें, अगर इसे हम we one two कह दें तो ये हो जाएगा velocity of object one with respect to two. अब हम लोग एक बार फिर से इसके, अ, स्टेटमेंट पर आते हैं जहाँ पर हमें समझना था the relative velocity of an object two with respect to one when both are in motion is the time rate of change of position of object two. इसका मतलब क्या हुआ, time rate of change of, uh, position of object two, इसका मतलब हुआ velocity of object two with respect to that of object one, मतलब uh, velocity of object one. ठीक है, तो जैसा कि हम लोगों ने लास्ट में देखा, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं time rate of change of velocity of object two with respect to velocity of object one. चलिए इसके आगे देखिए, हम लोग यहाँ तक तो ये आपका एक पार्ट कंप्लीट हो जाता है, लेकिन साथ-साथ हम लोग इसके ग्राफ को भी स्टडी कर लेंगे कि, अ, जब दो, अ, बॉडी एक साथ मोशन में है और उनका कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ तीन तरह से बनेगा। एक होगा जब V one V two equal होंगे तो किस तरह का ग्राफ होगा, क्योंकि एग्जाम्स के व्यू से भी ये आपका, अ, इंपॉर्टेंट होता है और समझना भी ज़रूरी है। और कभी होगा कि V one is greater than V two और कभी होगा V one is less than V two. तो ग्राफ कैसा बनेगा तो आपको सीधे समझना है, ज़्यादा ये सब स्टेटमेंट को पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। हम लोग सीधे इसके ग्राफ पर आते हैं और एनालाइज करते हैं। यहाँ पर क्या केस है, तो V one is equal to V two, ये ग्राफ बना कैसे, ये सबसे बड़ी बात है। तो आप सीधे फील करिए, when time is zero, position is x one zero, एक ऑब्जेक्ट वन है, दूसरा ऑब्जेक्ट टू है, ऑब्जेक्ट वन ऑब्जेक्ट टू, और इनिशियल पोजीशन है एक्स वन, किसी डिस्टेंस पर ये पहले से था। उसी समय पर ऑब्जेक्ट टू का जो डिस्टेंस है वो कुछ अलग है, वह एक्स टू डिस्टेंस पर पहले से है। अब वह जो हमारा फ्रेम है जहाँ पर वॉच किया जा रहा है विथ टाइम, समय के साथ देखा जा रहा है, टाइम आगे बढ़ता जा रहा है, वह देख रहा है कि दोनों यूनिफॉर्मली बढ़ रहा है। straight line हमेशा आपको यही बताता है कि वह यूनिफॉर्म मोशन में है। पहला बात आप समझ रहे हैं। और कैसे समझना है, तो जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया, हमारा केस है when V one is equal to V two. अब दोनों का जो वेलोसिटी है सेम होगा। वेलोसिटी सेम होने का क्या मतलब है कि equal displacement in one second दोनों का सेम होगा।
इस बात को समझिए कि एक सेकेंड में ये जो ऑब्जेक्ट टू जितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर लेगा उतना ही डिस्प्लेसमेंट ये भी वन सेकेंड में कवर करेगा। इसका मतलब यही होता है कि आने वाले समय में भी जो भी स्पीड होगा इस टू वाले का, वही स्पीड या जिसे हम लोग कह रहे हैं वेलोसिटी, वन डायमेंशन में वेलोसिटी कह सकते हैं स्पीड को भी, तो वेलोसिटी दोनों का इक्वल होना होना ही तय है यहाँ पर, और इक्वल होने की वजह से दोनों आपस में पैरेलल होंगे। इस बात को आप समझिए कि दोनों का पोजीशन स्टार्टिंग में अलग था लेकिन दोनों का वेलोसिटी सेम है। अगर दोनों का पोजीशन सेम होता तो दोनों को हम लोग एक ही लाइन पर दिखा सकते थे, लेकिन पोजीशन अलग है तो इनका जो वेलोसिटी होगा अलग होगा, स्ट्रेट होगा, क्योंकि यूनिफॉर्म Motion है पहली बात स्ट्रेट होने का कारण। दूसरे के बाद दोनों एक दूसरे से पैरेलल है, क्योंकि मतलब जैसे आप समझिए आपके आगे एक कार आगे जा रही है और दो आगे वाली कार का भी स्पीड फोर्टी किलोमीटर पर आवर है और आपकी कार भी फोर्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, तो क्या कभी आप उस कार को टच कर पाएंगे? और बार बार अगर आप उस कार के डिस्टेंस को आइडेंटिफाई करना चाहें तो आप हर बार पाएंगे कि वह डिस्टेंस वही होगा जो इनिशियल में डिस्टेंस था। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो डिस्टेंस है ये पैरेलल होने का मतलब हर जगह यह डिस्टेंस आपको सेम ही दिखाई पड़ेगा। तो इस ग्राफ का एनालाइजेशन इस तरह से है। आपको कभी ऐसा आए वी वन we to को एक साथ दिखाना है पोजीशन टाइम के ग्राफ में, तो आप इस ढंग से इसको सिंपली दिखा सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, when, when V two is greater than V one, तो हमने यहाँ पर we to को ऊपर की तरफ रखा है, यहाँ पर भी देखते हैं उसी ढंग से रखा गया है, yes right. So X two का जो पोजीशन है जीरो समय पर कुछ आगे है और जीरो समय पर एक्स वन का पोजीशन थोड़ा नीचे है। और आप देख पा रहे हैं कि ये जो स्लोप है, आपको और भी मालूम होना चाहिए, ये जो स्लोप होता है पोजीशन टाइम का वह वेलोसिटी को बताता है, और स्लोप जितना ज़्यादा होगा उतना उसका वेलोसिटी ज़्यादा होता है। तो एक तो आप ऐसे ही समझ सकते हैं कि ये ज़्यादा स्पीड है इसके कंपेयर में, तो ये जो स्लोप है आप यहाँ से इस, अगर इस एक straight line ऐसे खींचेंगे, सॉरी ये अच्छे से नहीं बन पा रहा है, तो आपको दिखाई पड़ेगा ये जो एंगल है एक straight line के साथ, ये यहाँ से यहाँ तक, वो आपको इसके कंपेयर में ज़्यादा है, तो आप कहेंगे कि इस we to का वेलोसिटी ज़्यादा है। या जनरल तरीके से आप समझना चाहेंगे तो एक सेकेंड में देखिए ये कितना डिस्प्लेस किया और ये एक सेकेंड में कितना डिस्प्लेस हुआ, ये थोड़ा कम हो रहा है, मतलब इसका वेलोसिटी कम है। तो ग्राफ को आप इस तरह से दिखाएंगे कि ये दोनों एक दूसरे को एक दूसरे से सेपरेट होते हुए नजर आ रहे हैं। स्ट्रेट तो होना ही है क्योंकि Motion इस यूनिफॉर्म है। और इसके अलावा एक और केस है, लास्ट होगा, and it is when V two is less than V one. अब क्या होगा, we to का जो स्लोप है वो आ, कम होगा we one के कंपेयर में और ये दोनों आपस में क्रॉस हो जाएंगे। तो जैसा हम लोग देख पा रहे हैं तो पिछले बार की तरह ही एक्स टू आगे है, एक्स वन पीछे है जीरो समय पर, और इस एक्स टू का जो ऑब्जेक्ट टू है उसका वेलोसिटी कम है, जिसकी वजह से उसका जो स्लोप है थोड़ा कम होगा और इस वाले का स्लोप ज़्यादा होगा। स्लोप को आप कैसे समझते हैं, थोड़ा आपको समझना है। जैसे अगर मैं यहाँ पर समझाऊँ तो स्लोप को आपको जानना चाहिए, एक लाइन है, स्लोप आप कहाँ देखते हैं। स्लोप के लिए आपको एक लाइन इंक्लाइनेशन लाइन चाहिए और एक हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए, और इस यहाँ से आप एक ऐसे लग करके।